दोस्तों, जब भी हमें online store क्रिएट करनी होती है और हम इंटरनेट के ऊपर सर्च करते हैं तो हमें हज़ारों ऐसी कंपनीज मिल जाती हैं जहां पे ये सर्विसेज प्रोवाइड की जाती है कि आप उनके प्लेटफॉर्म को यूज़ करके अपना online store सेटअप कर सकते हैं। लेकिन इनमें से मोस्टली दो ही ऐसी कंपनीज हैं जिसका मार्केट में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जैसे कि shopify एंड woocommerce। तो आखिर इन दोनों कंपनीज़ के अंदर ऐसी कौन सी स्पेशलिटीज़ हैं जिसकी वजह से इन दोनों कंपनीज़ को ही ज़्यादा यूज़र्स चूज़ करते हैं और इन दोनों कंपनीज़ के अंदर आखिर कौन सी डिफरेंस है जिससे कि आपको ये अंदाज़ा हो जाए कि आपके लिए कौन सी कंपनी का प्लेटफॉर्म बेस्ट होने वाला है। तो इस वीडियो के अंदर हम इसका एक बेस्ट कंपैरिजन करने वाले हैं, यानी कि इसकी सर्विसेज की, इसके फीचर्स वगैरह की एनालिसिस करेंगे, इसकी कॉस्ट वगैरह की एनालिसिस करेंगे कि आपके नीड के अकॉर्डिंग कौन से प्लेटफॉर्म को चूज़ करनी चाहिए जिससे कि आपका कम पैसा भी लगे, आपको फीचर्स भी उसमें लोडेड मिल जाए जो कि आपके नीड के अकॉर्डिंग हो और आप कम समय में अपनी online store को तैयार भी कर पाएँ। So hello everyone, welcome back to website support. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ स्क्रीन के ऊपर हमने एक ग्राफ तैयार किया हुआ है जिसमें हमने उन की पॉइंट्स को नोट किया हुआ है जिससे कि आसानी से हम इस कंपैरिजन को कर सकें। जैसे कि हमने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स को नोट किया हुआ है कि ईजी टू यूज़ कौन सा प्लेटफॉर्म होने वाला है, कॉस्ट आपका किस में कम लगेगा, किस में ज़्यादा लगेगा, कस्टमाइजेशन एंड फ्लेक्सिबिलिटी की सुविधा आपको कौन से प्लेटफॉर्म में मिलने वाली है एंड उसके अंदर आप कौन-कौन से ऐसे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। परफॉर्मेंस एंड स्केलेबिलिटी की बात करें तो परफॉर्मेंस आपको किस में मिलेगा, कौन से प्लेटफॉर्म को अगर आप यूज़ करते हैं तो आप उसे लॉन्ग टर्म स्केल कर सकते हैं। SEO कैपेबिलिटीज़ किसके अंदर आपको मिलने वाली है, किसके अंदर ज़्यादा मिलने वाली है SEO कैपेबिलिटीज़। पेमेंट के ऑप्शंस आपको किसमें ज़्यादा मिलते हैं, किसमें आप इजीली पेमेंट गेटवे वगैरह को इंटीग्रेट कर सकते हैं। थीम एंड डिज़ाइन कस्टमाइजेशन का फीचर आपको क्या-क्या मिलता है और कौन से प्लेटफॉर्म में आपको ज़्यादा मिलता है और कौन से प्लेटफॉर्म को अगर आप यूज़ करेंगे तो उसमें लिमिटेशंस रहेगा। ऐप्स एंड इंटीग्रेशंस आपको क्या-क्या मिलती हैं और कौन से प्लेटफॉर्म्स में मिलती हैं। सिक्योरिटी की बात करें तो सिक्योरिटी आपको किस तरीके का इसमें प्रोवाइड किया जाता है, सपोर्ट सिस्टम आपको इन दोनों कंपनीज के अंदर किस तरीके की प्रोवाइड की जाती है एंड ओनरशिप एंड कंट्रोल आपको किसमें ज़्यादा मिलता है। तो इन सभी की पॉइंट्स को हम बारी-बारी से डिटेल में समझेंगे जिससे कि हम फाइनली एक कंक्लूजन पे पहुंच सकें कि हमारे लिए कौन सी प्लेटफॉर्म बेस्ट होने वाली है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे शुरू करते हैं ईज़ ऑफ यूज़। तो यहाँ पे हमने इसके अंदर डिटेल्स को ऐड किया हुआ है कि ईज़ ऑफ यूज़ आपका कौन सा प्लेटफॉर्म होने वाला है। तो जैसे कि मान लीजिए आप shopify के ऊपर अपना online store क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे आपने होस्टिंग वगैरह लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इजीली वहाँ पे अपना online store उसी की इन हाउस होस्टिंग में क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन वहीं अगर आप woocommerce के ऊपर अपना online store क्रिएट करना चाहेंगे तो आपने थर्ड पार्टी से अपनी Web Hosting परचेज करनी होगी, क्योंकि woocommerce एक online store क्रिएट करने का प्लगइन है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसे आप यूज़ कर सकते हैं अपने wordpress साइट के अंदर इंटीग्रेट करके, जिसे सिंपली आपने wordpress के ऊपर इंस्टॉल करनी है और उसके अंदर आपको सारे फीचर्स मिल जाएंगे जिसका यूज़ करके आप आसानी से अपना online store क्रिएट कर पाएंगे। लेकिन shopify के अंदर आपको इन हाउस होस्टिंग मिल जाता है। सिंपली आपने डोमेन चाहे आप कहीं और से परचेज करें या इन हाउस आप shopify के अंदर भी अपना डोमेन परचेज करके अपने स्टोर को कनेक्ट कर सकते हैं। तो इस shopify के अंदर आपको टेक्निकल स्किल की ज़रूरत नहीं है, सिंपली आपने अपना online store उसके ऊपर क्रिएट कर लेनी है और वहाँ पे विदाउट टेक्निकल स्किल के आप सिंपल अपना थीम वगैरह चूज़ करेंगे और स्टोर क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन woocommerce के ऊपर क्रिएट करने के लिए आपको wordpress इंस्टॉल करना होगा, wordpress website सेटअप करनी होगी, उसके ऊपर आपने प्लगइन को इंस्टॉल करके देन आप अपना स्टोर क्रिएट कर सकते हैं। अब हम कॉस्ट की बात करें तो यहाँ पे कॉस्ट आपको सबसे ज़्यादा जो है वो shopify के ऊपर लगने वाला है, क्योंकि shopify के अंदर आपको इन हाउस Web Hosting भी प्रोवाइड कर दिया जाता है और जो Web Hosting आपको प्रोवाइड की जाती है उसके अंदर लिमिटेशंस नहीं होती हैं, यानी कि आपके साइट के ऊपर, आपके स्टोर के ऊपर कितनी भी ट्रैफिक आ जाए कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला है, आपका स्टोर स्मूथली रन करेगा। लेकिन वहीं अगर आपने woocommerce के ऊपर अपना स्टोर क्रिएट करनी है, वहीं अगर आप woocommerce के ऊपर अपना स्टोर क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर आपको लिमिटेशंस मिलती हैं, यानी कि आप किस टाइप की Web Hosting को चूज़ कर रहे हैं, आपने उसके ऊपर स्टोर क्रिएट किया हुआ है, उसके अंदर बहुत सारी लिमिटेशंस होती हैं। अगर आप महंगे प्लान परचेज करेंगे तो उसके अंदर आपको ज़्यादा रिसोर्सेज मिलने वाले हैं। लेकिन वहीं shopify के अंदर आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कितना भी ट्रैफिक आपके साइट के ऊपर आ जाए, कितने भी फाइल्स आप वहां पे अपलोड कर लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है उसकी स्टोरेज और उसकी बैंडविड्थ के ऊपर। लेकिन कॉस्ट की अगर हम बात करें, अगर आपको छोटा स्टोर क्रिएट करना है, 10-20 प्रोडक्ट की क्रिए-, स्टोर क्रिएट करनी है तो shopify आपके लिए कॉस्टली होने वाली है। लेकिन अगर आपने अनलिमिटेड स्टोर्स क्रिएट करनी है, उसके अंदर आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइजेशन चाहते हैं तो आपने woocommerce को चूज करनी चाहिए। अब हम बात करते हैं कस्टमाइजेशन एंड फ्लेक्सिबिलिटीज़ की। तो कस्टमाइजेशन आपको सबसे ज़्यादा woocommerce में मिलने वाला है, क्योंकि woocommerce के ऊपर आप अपने कस्टम पेजेस वगैरह को डिज़ाइन कर सकते हैं wordpress के अंदर जा करके। यहाँ पे आप बहुत सारे टाइप्स के कोडिंग को भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि PHP, CSS, JavaScript, ये सारे लैंग्वेज को आप यूज़ करके वहाँ पे अपने पेजेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। लेकिन shopify के ऊपर आपको ऐसी कोई भी फैसिलिटी नहीं मिलती है। वहाँ पे सिंपली एक ही लैंग्वेज चलता है जो कि shopify की प्रायोरिटी लैंग्वेज है, उसी लैंग्वेज को यूज़ करके आप अपने पेजेस को कस्टम डिज़ाइन कर सकते हैं। अदरवाइज जो टूल्स आपको shopify के अंदर प्रोवाइड की जाती हैं उसी टूल को यूज़ करके आपने अपने स्टोर को कस्टमाइज करनी होती है। तो अगर हम कस्टमाइजेशन एंड फ्लेक्सिबिलिटी की बात करें तो सबसे ज़्यादा आपको woocommerce के अंदर मिलने वाला है। अब हम परफॉर्मेंस एंड स्केलेबिलिटी की बात करें तो परफॉर्मेंस आपको सबसे ज़्यादा shopify में मिलने वाला है, क्योंकि उसके ऊपर आपको कितनी भी ट्रैफिक आ जाए आपके स्टोर के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपके बैंडविड्थ वगैरह के ऊपर, या आप कितने भी फाइल्स वहाँ पे अपलोड कर दें आपकी साइट डाउन नहीं होगी। लेकिन woocommerce के अंदर आपको स्केलेबल करने का, यानी कि आप अपने बिजनेस को और भी स्केल कर सकते हैं। जैसे कि आपने अगर अपनी स्टोर को मान लीजिए माइग्रेट करनी है तो भी आपको इसके अंदर ऐसी फैसिलिटी मिल जाती है। लेकिन वहीं आप shopify के स्टोर को माइग्रेट नहीं कर सकते किसी अनदर होस्टिंग के ऊपर। लेकिन अगर हम स्केलेबिलिटी की बात करें तो आपको woocommerce में ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि woocommerce का जो स्टोर है वो wordpress के ऊपर बना हुआ है और wordpress को आप ईजिली किसी दूसरे होस्टिंग पे, सस्ते से महंगे होस्टिंग पे अपग्रेड कर सकते हैं, अपनी साइट को कहीं भी माइग्रेट कर सकते हैं, अपनी लोकेशन को चेंज कर सकते हैं, जैसे कि सर्वर लोकेशन को जहां से आपके यूज़र्स कौन सी रीजन से नज़दीक पड़ रहे हैं उसके अकॉर्डिंग आप अपने सर्वर लोकेशंस को भी चेंज कर सकते हैं। लेकिन shopify के अंदर आपको ये सारी फैसिलिटी नहीं मिलती है। तो परफॉर्मेंस में नो डाउट आपको shopify के ऊपर ज़्यादा मिलेगा परफॉर्मेंस, लेकिन अगर आपने बिजनेस को स्केल करनी है, उसे आपने बढ़ानी है, तो आपने woocommerce को चूज़ करनी चाहिए। अब हम seo कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो seo के लिए आपको लिमिटेशंस रहता है shopify के अंदर, लेकिन वहीं अगर आप woocommerce को चूज़ करते हैं जो कि wordpress के ऊपर बनता है तो वहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे प्लगइन्स मिल जाते हैं जिसके अंदर आप कस्टम अपने पेजेस को डिज़ाइन करके अपने seo के अकॉर्डिंग उसके कंटेंट को डिज़ाइन कर सकते हैं और बहुत सारे ऐसे मेटा डिस्क्रिप्शंस वगैरह लगा सकते हैं। उसके अंदर आप अपने ब्रीड कम्स वगैरह को मैनुअली ऐड भी कर सकते हैं। लेकिन ये सारे फैसिलिटी आपको shopify के अंदर नहीं मिलेगा, इसके अंदर आपको लिमिटेशंस रहती है। तो अगर आपको ये फोकस करनी है कि आपके स्टोर के ऊपर जो ट्रैफिक है वो seo से आए तो आपने woocommerce को ही चूज़ करनी चाहिए। लेकिन अगर आप शॉर्ट टाइम में अपने स्टोर के प्रमोशन करना चाहते हैं, जैसे कि Facebook, गूगल एड्स के ज़रिए अपने प्रोडक्ट को प्रमोट करके वहां से ट्रैफिक लाना चाहते हैं और शॉर्ट टाइम में अपनी कोई भी प्रोडक्ट सेल करना चाहते हैं, देन आपने shopify को ही चूज़ करनी चाहिए। अब हम पेमेंट ऑप्शन की बात करते हैं तो पेमेंट ऑप्शन आपको किस में ज़्यादा मिलता है और किसके अंदर आपको ज़्यादा फैसिलिटी प्रोवाइड की जाती है। तो shopify के ऊपर आपको 100 से भी ज़्यादा पेमेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे। यहाँ पे इन हाउस आप shopify का भी पेमेंट गेटवे यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि आपको थर्ड पार्टी किसी पेमेंट गेटवे की एप्लीकेशंस वगैरह फाइल करके वहाँ से अपने अकाउंट क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन जब आप woocommerce को यूज़ करेंगे तो woocommerce के अंदर आपने मैनुअली अपने पेमेंट गेटवे वगैरह को इंटीग्रेट करनी होती है। यहाँ पे आपको ऑप्शंस तो मिलेंगे कि आप इन इन पेमेंट गेटवे को यूज़ कर सकते हैं अपने स्टोर के ऊपर, लेकिन उसकी अकाउंट आपने पहले क्रिएट करके उसे लिंक करनी होती है। लेकिन आप चाहें तो shopify के ऊपर विदाउट कोई पेमेंट गेटवे क्रिएट किए आप इन हाउस shopify के अंदर अपना पेमेंट रिसीव कर सकते हैं और वहाँ से आप पे आउट ले सकते हैं। तो पेमेंट ऑप्शंस के अंदर आपको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी जो है वो shopify में मिलने वाली है, ना कि woocommerce में। थीम एंड डिज़ाइंस की बात करें तो थीम्स एंड डिज़ाइन आपको जो है shopify के अंदर लिमिटेड मिलेंगे, लेकिन उसके अंदर ऐसा नहीं है कि आपको दो चार ही मिलेंगे, आपको हंड्रेड प्लस मिलेंगे डिज़ाइंस एंड थीम्स। लेकिन ज़्यादा डिज़ाइंस और ज़्यादा थीम्स आपको wordpress के ऊपर मिलेंगे, जो कि अगर आप woocommerce के ऊपर अपना स्टोर क्रिएट करते हैं। और बहुत सारे ऐसे थीम्स मिल जाएंगे आपको जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, जिसे आप यूज़ करके अपनी एक बेहतर से बेहतर online store क्रिएट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि ऐप्स एंड इंटीग्रेशन आपको किस में ज़्यादा मिलती है और किसके अंदर आपको ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे। तो shopify के अंदर नो डाउट आपको 6000 से भी ज़्यादा ऐप्स इंटीग्रेशंस मिल जाएंगे, seo मार्केटिंग वगैरह की ये सारे टूल्स मिल जाएंगे जिसे आप इंटीग्रेट करके ईजिली अपने स्टोर को प्रमोट कर सकते हैं। लेकिन इन सारे टूल्स में मोस्टली आपको पेड मिलेंगे। लेकिन जब आप वहीं woocommerce प्लगइन को यूज़ करके अपना साइट क्रिएट करते हैं, अपना स्टोर बनाते हैं, तो वहाँ पे आपको बहुत सारे फ्री प्लगइन्स मिल जाएंगे जिनका यूज़ करके आप इन सभी सर्विसेज जैसे कि email marketing, SEO, social media integrations वगैरह आसानी से कर पाएंगे। तो ये आपको बहुत ही सस्ता पड़ेगा shopify से। तो आपको ऐप्स एंड इंटीग्रेशन का भी ज़्यादा फीचर shopify में नहीं बल्कि woocommerce में मिलने वाला है। सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी भी आप दोनों ही एप्लीकेशंस के अंदर देखेंगे, जैसे कि shopify के ऊपर आपको इंक्लूडिंग जो भी होस्टिंग आपको मिलता है उसके अंदर एसएसएल मिल जाता है, जिससे कि आपका स्टोर सिक्योर रहता है। woocommerce के ऊपर अगर आप अपना स्टोर क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे जो आप wordpress इंस्टॉल किए हुए हैं उसके ऊपर मैनुअली आपको अगर अपनी होस्टिंग के अंदर एसएसएल नहीं मिला हुआ है तो आपने एसएसएल को इंटीग्रेट करनी होगी, जिससे कि आपका स्टोर सिक्योर हो सकेगा। तो मोस्टली दोनों ही एप्लीकेशंस के अंदर आपको सिक्योरिटी के फीचर्स मिलते हैं, जिससे कि आपका स्टोर सिक्योर रहेगा। अब हम सबसे जो इम्पोर्टेंट हो जाती है कि सपोर्ट आपको किस में बेहतर मिलता है, तो नो डाउट सपोर्ट आपको shopify में मिलता है, जिससे कि आप कस्टमर से चैट, ईमेल एंड टेलीफोनिक भी बात कर सकते हैं और अपने इश्यूज़ को रिजॉल्व करवा सकते हैं। लेकिन woocommerce के ऊपर अगर आपको कोई इश्यू होती है तो यहाँ पे आपको सॉल्यूशंस आर्टिकल्स के जरिए प्रोवाइड की जाती है, या आपको थर्ड रिसोर्सेज को यूज़ करके अपनी इश्यूज़ को रिजॉल्व करनी होगी। यहाँ पे डायरेक्टली कांटेक्ट करने का कोई भी ऑप्शन नहीं होता है। तो सपोर्ट में नो डाउट shopify में आपको सबसे बेस्ट सपोर्ट मिलता है इन दोनों प्लेटफॉर्म्स के अंदर। अब हम ओनरशिप एंड कंट्रोल की अगर हम बात करें तो ओनरशिप आपको सबसे ज़्यादा जो फ्लेक्सिबिलिटी रहती है वो woocommerce में रहती है, ना कि आपके shopify में, क्योंकि आपने यहाँ पे स्टोर को एक बार क्रिएट कर लिया, आप चाहें तो इसे कहीं और माइग्रेट नहीं कर सकते। किसी अनदर एप्लीकेशन के ऊपर आप चाहें इस स्टोर को माइग्रेट करके ले जाना चाहता है तो वहाँ पे नहीं ले जा सकते हैं। लेकिन woocommerce जो कि wordpress के ऊपर बना हुआ है उसे आप इजीली कहीं भी माइग्रेट कर सकते हैं, चाहे तो आप उस स्टोर को किसी को सेल भी कर सकते हैं। तो ओनरशिप कंट्रोल आपको सबसे ज़्यादा woocommerce में मिलता है। अब हम इसके फाइनल कंक्लूजन के ऊपर आते हैं कि आपने कौन सी चूज़ करनी चाहिए, shopify या woocommerce. तो इसका सिंगल एक सिंपल फार्मूला है कि अगर आपको शॉर्ट टाइम में अपने बिजनेस को ऑनलाइन स्टोर के ज़रिए प्रमोट करनी है, यानी कि अपने प्रोडक्ट को आप वहां पे लिस्ट करके उसे प्रमोट करना चाहते हैं, क्विक टाइमली अपना सेल करना चाहते हैं प्रमोशंस के ज़रिए, तो आपने shopify को चूज़ करनी है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म में अपने स्टोर को क्रिएट करके उससे ऑनलाइन विजिबिलिटी देना चाहते हैं, seo के ज़रिए अपने ऑनलाइन स्टोर के ऊपर ट्रैफिक लाना चाहते हैं, तो सिंपली आपने woocommerce को चूज़ करनी है। इसके अंदर आपको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटीज़, ज़्यादा कस्टमाइजेशन के फीचर्स और ज़्यादा कंट्रोल आपको मिलता है। वहीं shopify के अंदर आपको बहुत सारे लिमिटेशंस रहते हैं। तो सिंपली अब आप यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सी प्लेटफॉर्म को चूज़ करनी चाहिए। तो आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको एक क्लैरिटी मिल गई होगी कि आपने कौन सी प्लेटफॉर्म को किस रीज़न की वजह से और किस टाइप के नीड की वजह से चूज़ करनी चाहिए। तो वीडियो कैसी लगी नीचे हमें comment करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें। साथ ही अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब के साथ साथ नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। जय हिंद।